नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
इकतीस जुलाई तक जारी हो जाएंगे मैट्रिक इंटर के रिजल्ट। सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बाद CBSE, ICSE, Jharkhand academic council समेत सभी राज्यों के बोर्ड को इकतीस जुलाई तक दसवीं और बारहवीं का रिजल्ट जारी कर देना है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद झारखंड एकेडमिक काउंसिल अगले एक दो दिनों में मैट्रिक और इंटरमीडिएट परीक्षा के मूल्यांकन के लिए गाइडलाइन जारी करेगा। बता दें, जैक ने नौवीं और ग्यारहवीं के रिजल्ट के आधार पर दसवीं और बारहवीं के मूल्यांकन का प्रस्ताव स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग को भेज दिया है। शिक्षा विभाग की स्वीकृति मिलने के बाद उसे जारी किया जा सकेगा। मौसम विभाग के अनुसार अगले पाँच दिनों तक आकाश में बादल छाए रहेंगे। बता दें, इस दौरान कहीं कहीं हल्की बारिश होने के आसार हैं। हालांकि झारखंड में मानसून धीरे धीरे कमजोर पड़ रहा है। मौसम वैज्ञानिकों ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि उनतीस जून तक झारखंड में इसी तरह का मौसम रहने का अनुमान है। बता दें, झारखंड में मानसून कमजोर पड़ रहा है। राज्यों में कुछ हिस्सों में बुधवार को बारिश हुई, वहीं अगले पाँच दिनों तक आकाश में बादल छाए रहेंगे। सरकारी स्कूल के तेरह लाख बच्चे ऑनलाइन क्लास से जुड़े। राज्य के सरकारी स्कूल के लगभग तेरह लाख बच्चे ऑनलाइन क्लास से जुड़े हैं। बता दें, इन बच्चों को झारखंड शिक्षा परियोजना द्वारा व्हाट्सएप ग्रुप से लर्निंग मटेरियल भेजा जाता है। शिक्षा परियोजना द्वारा साप्ताहिक क्विज का भी आयोजन किया जाता है। बता दें, इनमें विद्यालयों को बच्चों को सप्ताह भर भेजे गए लर्निंग मटेरियल के आधार पर प्रश्न पूछे जाते हैं। ऑनलाइन क्लास से तो लगभग तेरह लाख बच्चे जुड़े हैं, परंतु साप्ताहिक टेस्ट में लगभग छह लाख बच्चे ही शामिल होते हैं। झारखंड शिक्षा परियोजना ने सभी जिलों को साप्ताहिक क्विज में शामिल होने वाले बच्चों की संख्या बढ़ाने का निर्देश दिया है। विश्वविद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए आरक्षण रोस्टर तैयार। झारखंड के विश्वविद्यालयों में प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर तथा असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया शीघ्र शुरू करने की तैयारी है। उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग इसे लेकर आरक्षण रोस्टर क्लियर करने की कार्रवाई कर रहा है। उच्च शिक्षा निदेशक के अनुसार आरक्षण रोस्टर पर कार्मिक विभाग से स्वीकृति लेने की कार्रवाई चल रही है। उनके अनुसार अगले सप्ताह तक सभी पदों पर प्रस्ताव कार्मिक विभाग को भेज दिया जाएगा। केंद्र सरकार ने मांगे ड्रॉप आउट बच्चों की सूची। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने कोरोना के कारण स्कूलों के बंद रहने के कारण ड्रॉप आउट तथा अनामांकित बच्चों की सूची मांगी है। बता दें, केंद्रीय मंत्रालय ने इस सूची को मंत्रालय के प्रबंध पोर्टल पर अपलोड करने को कहा है। केंद्र के दिशा निर्देश के आलोक में झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद ने ऐसे बच्चों की संख्या प्रबंध पोर्टल में अपलोड करने को लेकर सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों और जिला शिक्षा अधीक्षकों को जारी कर दिए हैं। बताया जाता है कि राज्य सरकार द्वारा स्कूलों में शिशु पंजी के अपडेट कराए जाने में यह बात सामने आई है कि एक पॉइंट नौ छः लाख बच्चे ड्रॉप आउट हैं, जबकि तीन लाख बच्चे अनामांकित हैं।
30 जून तक ग्रामीण इलाकों में लगेगा बिजली बिल का ब्याज माफ शिविर। झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड के रांची विद्युत आपूर्ति अंचल अंतर्गत शुक्रवार से 30 जून तक एक मुफ्त समझौता योजना का शिविर लगाया जाएगा। बता दें, रांची एरिया बोर्ड के महाप्रबंधक पीके श्रीवास्तव के अनुसार ग्रामीण इलाकों में पंचायतवार कैंप लगाया जाएगा ताकि अधिक से अधिक उपभोक्ता इस योजना का लाभ ले सके। योजना के अंतर्गत 31 मई तक बकाया बिजली बिल का ब्याज माफ करने का प्रावधान है। प्राथमिक शिक्षक संघ ने नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने की मांग की। झारखंड प्रदेश प्राथमिक शिक्षक संघ ने मुख्यमंत्री Hemant Soren के झारखंड के सभी विभागों में विसंगतियों को दूर कर रिक्त पदों पर एक महीने के अंदर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू किए जाने संबंधी आदेश का स्वागत किया है। संघ के प्रदेश अध्यक्ष संजय महतो ने कहा कि झारखंड के प्राथमिक स्कूलों से लेकर प्लस टू स्कूलों में लगभग पचास हजार से भी अधिक पद रिक्त हैं। उसके साथ ही अन्य विभागों में भी बड़ी संख्या में पद रिक्त हैं। उन्होंने कहा कि पिछले कई वर्षों से वह कोरोना महामारी के कारण झारखंड में नियुक्ति नहीं होने से हजारों अभ्यर्थी की उम्र सीमा भी समाप्त हो गई है। इसके मद्देनजर झारखंड प्रदेश प्राथमिक शिक्षक संघ ने सरकार से नियुक्ति में पाँच वर्ष की छूट देते हुए सभी स्तर के स्कूलों व विभिन्न विभागों में नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी कर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने की मांग की है। राज्य के साधु संतों, कैदियों और भिखारियों को भी लगेगा टीका। झारखंड सरकार की ओर से अब राज्य के साधु संतों, कैदियों और भिखारियों को भी कोविड का टीका लगाया जाएगा। बता दें, स्वास्थ्य विभाग के नोडल पदाधिकारी सिद्धार्थ त्रिपाठी ने गुरुवार को बताया कि इसके लिए डिस्ट्रिक्ट टास्क फोर्स का गठन किया जाएगा। उन्होंने कहा कि फैसिलेटर रहेंगे जिसकी देखरेख में यह टीकाकरण किया जाएगा। उन्होंने कहा कि जल्द ही डिस्ट्रिक्ट टास्क फोर्स का गठन कर राज्य के साधु संतों, भिखारियों एवं अन्य को चिन्हित किया जाएगा। इनके चिन्हित हो जाने के बाद टीकाकरण का कार्य शुरू होगा। सड़क परियोजनाओं का कार्य तेजी के साथ करे पूरा, मुख्यमंत्री। सड़कें अच्छी और समय पर बने, लंबित सड़क परियोजनाओं का कार्य तेजी के साथ पूरा किया जाए। नई सड़कों के निर्माण में उसकी उपयोगिता का विशेष ध्यान रखा जाए। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने गुरुवार को पथ निर्माण विभाग की बैठक करते हुए अधिकारियों को ये निर्देश दिए हैं। इस दौरान उन्होंने विभिन्न सड़क परियोजनाओं की प्रगति, नई सड़क निर्माण से संबंधित कार्य योजनाओं और राजस्व संग्रह की भी समीक्षा की। भारत में इक्यावन हज़ार दो सौ पच्चीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या छः लाख सात हज़ार नौ सौ तीन है। आउटसोर्सिंग स्टाफ की हड़ताल खत्म। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने संज्ञान लेते हुए गुरुवार को रिम्स के आंदोलनरत आउटसोर्सिंग नर्सिंग स्टाफ की हड़ताल खत्म कराई। बता दें, मंत्री के समक्ष आंदोलनरत कर्मचारियों का प्रतिनिधिमंडल और संबंधित आउटसोर्स एजेंसी के प्रोजेक्ट मैनेजर अभय तिवारी ने गुरुवार को मुलाकात की। इस दौरान विभिन्न विषयों पर चर्चा हुई। उल्लेखनीय है कि अपनी विभिन्न मांगों को लेकर रिम्स की आउटसोर्सिंग नर्स स्टाफ हड़ताल पर थी।
टी शर्ट और टॉफी घोटाला मामला। झारखंड हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश डॉक्टर रवि रंजन और न्यायाधीश सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत में गुरुवार को रघुवर सरकार के कार्यकाल में स्थापना दिवस के दिन ट्रॉफी एवं टी शर्ट बांटे जाने के मामले पर सुनवाई हुई। मामले की जांच सीबीआई या एसीबी से करवाने की मांग को लेकर दायर याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने अकाउंटेंट जनरल कार्यालय को दो सप्ताह के अंदर सील कवर रिपोर्ट जमा करने का निर्देश दिया है। निजी वाहन पर नेम प्लेट लगाने की छूट देने पर हाई कोर्ट ने सरकार से मांगा जवाब। झारखंड हाई कोर्ट ने राज्य में सभी जनप्रतिनिधियों को निजी वाहन पर नेम प्लेट लगाने की छूट देने पर सरकार से जवाब मांगा है। बता दें, चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने सरकार को यह बताने को कहा है कि एमवी एक्ट के किस प्रावधान के तहत जनप्रतिनिधियों को निजी वाहन में नेम प्लेट लगाने की छूट दी गई है। क्या एमवी एक्ट में इसका प्रावधान है? सरकार को दो सप्ताह में इसका जवाब दाखिल करने का निर्देश कोर्ट ने दिया है। सचिव के साथ अभिभावक संघ की हुई बैठक। झारखंड अभिभावक संघ के प्रतिनिधियों की बैठक गुरुवार को स्कूली शिक्षा साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा के साथ प्रोजेक्ट भवन स्थित उनके कार्यालय कक्ष में बैठक हुई। बैठक में संघ के अध्यक्ष अजय राय ने उन्होंने अभिभावकों की तकलीफों के बारे में विस्तार से चर्चा की। अभिभावक संघ के विभिन्न जिलों से आए हुए जिला अध्यक्ष उन्हें विस्तार से जिले के अभिभावकों की पीड़ा से अवगत कराया। साथ ही स्कूलों द्वारा शुल्क बढ़ाने जाने तथा विभिन्न अलग अलग मदों के लिए लिए जा रहे शुल्क से भी अवगत कराया। बच्चों में आयोडीन की कमी की होगी जांच। राज्य के आठ जिलों रांची, साहेबगंज, पलामू, लोहरदगा, गुमला, देवघर, दुमका व गोड्डा में एक जून से तीस जून तक झारखंड मातृ शिशु स्वास्थ्य एवं पोषण माह का आयोजन किया जा रहा है। इसके तहत साल्ट टेस्टिंग किट से नमक में आयोडीन की जांच की जा रही है। बता दें, कार्यक्रम के तहत छः से बारह साल के बच्चों के यूरिन का सैंपल कलेक्ट कर आईडीडी सेल आरसीएच नामकुम भेजे जाएंगे। रांची एयरपोर्ट से पंद्रह बच्चों को कराया गया रेस्क्यू। बिरसा मुंडा एयरपोर्ट में गुरुवार को केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल ने मानव तस्करी करने वाले गिरोह का भंडाफोड़ किया है। साथ ही पंद्रह बच्चों को मानव तस्करी का शिकार होने से बचाया। जानकारी के अनुसार लातेहार के चौदह नाबालिग लड़के और एक नाबालिग बच्ची को काम दिलाने के बहाने विमान से दिल्ली होते हुए जम्मू कश्मीर ले जाने की योजना थी, परंतु सीआईएसएफ को शक हुआ जाने वाले बच्चे नाबालिग हैं और उन्हें बहला फुसला कर बाहर ले जाया जा रहा है।
जेएससीए और बीएसएल के बीच बोकारो में इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम के लिए 25 जून को एमओयू। झारखंड के बोकारो में इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम निर्माण के लिए 25 जून 2021 को बीएसएल के साथ जेएससीए के बीच समझौता पर हस्ताक्षर होगा। इसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। इस बात की जानकारी जेएससीए के सचिव संजय सहाय ने गुरुवार को दी। इस समझौते के बाद से बोकारो में इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम निर्माण की प्रक्रिया तेज हो जाएगी। बता दें, जेएससीए सचिव संजय सहाय ने बताया कि प्रस्तावित स्टेडियम के निर्माण से न केवल राज्य एवं जिले के खिलाड़ियों को बढ़ती आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, बल्कि विश्व के खेल मानचित्र पर बोकारो के लिए एक अलग पहचान भी बनेगी। लातेहार के टाना भक्तों ने राज्यपाल से मुलाकात की। अखिल भारतीय टाना भगत कमेटी के नेतृत्व में लातेहार जिले के टाना भक्तों ने रांची में राज्यपाल को ज्ञापन सौंपकर टाना भक्तों के छोटा नागपुर में मालिकाना अधिकार दिलाने की मांग की है। इससे पहले राज्य भवन के समीप टाना भक्तों ने विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान परंपरा के अनुसार पूजा अर्चना एवं पारंपरिक गीत गाकर विरोध प्रदर्शन किया। विरोध कर रहे टाना भक्तों को अधिकारियों के द्वारा समझाने का प्रयास किया गया, लेकिन टाना भगत अपने अधिकार और मालिकाना हक दिलाने की मांग पर अड़े रहे। झारखंड सचिवालय का निर्माण 10 लाख वर्ग फुट में होगा। झारखंड की सरकारी इमारतों से जुड़े मिथक अब तेजी से टूट रहे हैं। बता दें, प्रदेश की भव्य इमारतें अब राज्य के गौरव का प्रतीक बन रही है। इस कड़ी में शीघ्र ही नया सचिवालय भवन का नाम भी जुड़ने वाला है। यह भवन झारखंड की पारंपरिक वास्तुकला और आधुनिक निर्माण शैली का अनूठा संगम तो होगा ही, पर्यावरण के तमाम मानकों पर भी खरा उतारेगा। बता दें, नए सचिवालय भवन के उत्कृष्ट डिजाइन को राज्य सरकार की मंजूरी मिल चुकी है और अब उसका डीपीआर तैयार किया जा रहा है। लकवा होने का लगाया जा सकेगा पूर्वानुमान। झारखंड के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स ने एम्स के साथ मिलकर देश का पहला ऐसा शोध किया है जिसका परचम अब अमेरिका में भी लहराया है। बता दें, रिम्स के डॉक्टरों ने अपने सात वर्ष के लंबे शोध में लकवा बीमारी के पूर्वानुमान के बारे में पता लगा लिया है। इसके साथ ही अब लकवा होने से बचाने के लिए इसकी दवाई बनाई जा रही है, जो न सिर्फ झारखंड बल्कि पूरे देश के लिए एक बड़ी सफलता मानी जाएगी। झारखंड में पच्चीस हजार शिक्षकों समेत एक लाख साठ हजार पद रिक्त। मुख्यमंत्री Hemant Soren के निर्देश के बाद सरकारी नौकरियों में रोजगार के भरपूर अवसर मिलेंगे। बता दें, थोक में नौकरियाँ की बरसात होगी। रिक्त पदों में पच्चीस हजार शिक्षकों समेत लगभग एक लाख साठ हजार सरकारी पद हैं, जो विभिन्न विभागों में खाली हैं। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सभी खाली पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने का निर्देश दिया है। बता दें, सर्वाधिक बहालियाँ पुलिस विभाग, सचिवालय सेवा संवर्ग, स्वास्थ्य विभाग आदि महत्वपूर्ण महकमे में हैं। इसमें भर्ती की प्रक्रिया आरंभ होगी। धन्यवाद।